क्लास 3 सब्जेक्ट ग्रामर इससे प्रीवेस एपिसोड में हमने पढ़ा था कॉमन नाउन और प्रापर नाउन पेज नमबर 13 जैसे कि आपको मैंने बताया था कि कॉमन नाउन क्या होता है कॉमन नाउन में आते हैं आपके फेस्टिवल, मांथ, डे, लैंग्विज, मॉन्यूमेन, रिवर, सी, मांटेन, लेक, बुक, नियूस्पेपर, मैग्जीन अभी हम सिर्फ अगर फेस्टिवल लिखेंगे कहीं पे, अगर आप कहीं पे वह पड़ते हैं, लाइन पढ़ रहे हैं, जहां पे सिर्फ मैंशन किया गया है फेस्टिवल तो आप उसको common noun में रखेंगे लेकिन कहीं पर एक sentence दिया हुआ है जहां पर यह लिखा गया है कि we celebrate holy तो वो आ जाएगा आपका proper noun में उसको आप इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए उसे आगे करिएगा, ठीक है? देख लीजे इसी तरीके से देख लीजे आप अगर कहीं पर आप यह पढ़ रहे हैं कि सिर्फ month लिखा है तो आपको समझ आ जाना चाहिए कि वो common noun की बात हो रही है लेकिन अगर उसी किसी sentence में आप देखते हैं कि April, December, January लिखा है तो आप समझ जाएगा कि वो proper noun है तो इसी तरीके से हम exercise में चलते हैं इसी के नीचे ए Underline the common nouns in the sentences Each sentence has two common nouns One has been done for you नीचे कुछ sentence दिये गए हैं इसमें हर sentence में दो common noun है हमको उन्हें ढून कर underline करना है तो देख लीजिए One पर देखिए The man is reading a newspaper एक man की बात हो रही है मतलब आदमी एक newspaper पढ़ रहा है एक आदमी newspaper पढ़ रहा है तो man क्या है Man common noun है और newspaper भी common है क्योंकि man कोई भी हो सकता है Old, young, कोई भी हो सकता है तो हम पहले man को underline करेंगे और इसके बाद newspaper तो newspaper की बात हो रही है तो newspaper में अगर हम बोलेंगे अगर हम किसी newspaper का नाम लेते हैं जैसे Hindustan, Danic, Times of India तो तब वो बन जाएगा proper noun तो आगे बढ़िए आगे बढ़ जाईए to पे He goes to office by bus किसी की बात हो रही है कि वो office जाता है कैसे जाता है बस से जाता है तो आप office को underline करिए क्योंकि office भी अलग-अलग तरीके के होते हैं एक ही तरह तो office होता नहीं है office school में भी होता है office bank में भी होता है तो office अलग-अलग तरीके के होते हैं तो office क्या है? common noun है इसे आप underline करिए और bus bus भी अलग-अलग तरीके की होती है कोई दिलक्स बस होती है, कोई एसी बस होती है, कुछ सिंपल ही बस होती है, तो बस भी आपकी common noun है, आगे बढ़िए, there is a tree beside the house, तो इसमें दो common noun है हमारा, first है tree, दूसरा है house, tree भी अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, mango tree, banyan tree, people tree, और house भी अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, अभी house बोल रहे हैं, तो उसे common है, लेकिन जब हम उसको बोल देंगे, big house, small house, तो वो हो जाएगा proper, तो दो हो गए हमारे tree and house, four पे आजाईए, a woman is standing at the gate, एक woman जो है वो gate पे खड़ी है, woman भी common है, क्यों, क्योंकि अभी इसले common है, क्योंकि किसी भी, अगर हम इसमें बोल देते हैं, कि old woman, young woman, तो यह हो जाएगा proper, लेकिन हम सिर्फ अभी particular woman बोल रहे हैं, तो वो होगा आपका common noun, gate, gate कोई सा भी gate हो सकता है, वो house का gate हो सकता है, तो gate को भी आपने underline करना है, फिफ्ट पाले में देखिए, the car went quickly along the road, एक car की बात हो रही है, कि car quickly कहां गई, तो car भी अलग-अलग तरीके की हो सकती है, car की अलग-अलग वो होती है, अलग-अलग तरीके की car होती है, तो car भी common है, भी इसको भी आप underline करिए, और road भी, कोई सी भी road हो सकती है, वो हमारे घर के सामने road हो सकती है, market की road हो सकती है, तो इसको भी आप underline करिए, शिक्स पे आजाईए, वो कहा रहे हैं कि हम बात करते हैं, speak मतलब बात करते हैं, कितनी बार, twice, भी एक हफ़ते में दो बार, तो इसमें दो आपके common noun हैं, वो कौन-कौन से हैं, एक तो आपका speak हो गया, और एक आपका week हो गया, week मतलब होते हैं, हफ़ते जब हम Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday बोलेंगे, तो वो हो जाएंगे आपके proper noun, लेकिन अभी सिर्फ weak mention किया गया है, और speak, speak मतलब language, language में आप अगर बोलेंगे कि, अगर आपने यहाँ पे लिखा होता कि हम English में बोल रहे हैं, Hindi बोल रहे हैं, तो वो proper होता, लेकिन अभी सिर्फ mention किया गया है speak को, तो वो भी common है आपका, तो आप इसमें इसको underline करिए, आपने इसको अपनी copy में करना है इसी तरीके से, प्लीज टर्न दा पेज 14, तो अभी आप इसमें देखिए, बी पार्ट, अंडरलाइन दा प्रॉपर नाउन इन इच सेंटेंस, रिप्लेस इट विद अनदर प्रॉपर नाउन, वन हैस बीन दन फो यू, अब इस वले exercise में आपको, प्रॉपर नाउन को रिप्लेस करने के लिए बोला गया है, जैसे कि मैंने आपको पताया था, कि अगर हम किसी का नाम ले रहे हैं, अलग-अलग रीमा, नेहा, राहुल, तो वो हो गया आपका प्रॉपर नाउन, तो इसी तरीके से इसमें जितने भी प्रॉपर नाउन दिये गए हैं, आपने उनको रिप्लेस करके प्रॉपर नाउन ही लिखना है, लेकिन जो दिया गया है, उसको आपने रिप्लेस करना है, आपको यहाँ पर एक example भी दिया गया है, देखिए, वन वाले को आप देखिए, रेखा, means कि उसको underline किया है, तो वो proper noun है, रेखा is singing a song, अब हमने क्या करना है, हमने एक आप जब वन उतारेंगे तो उसके नीचे से ही आपने correction करके वन लिखना है, एक line में आप यह हमने उसका नाम चेंज कर दिया, हमने कर दिया, रीमा is singing a song, तो यह हमारा, हमने पहले जो proper noun दिया था, उसको replace करके दूसरा ही proper noun लिख दिया है, इसी तरीके से मैं आपको सिर्फ हिंट के तोर पे इसमें underline लगवाँगी, आपने कौन से वाले proper noun को replace करना है, तो देख हिंदी, मेरी sister को हिंदी आती है या वो हिंदी जानती है, तो इस उर्दू जानती है, तो आपने उर्दू पे underline करिए, आपने इस उर्दू के बदले चाहे तो आप हिंदी लिख दीजे, English लिख दीजे, French लिख दीजे, आपने कोई सी भी other language इसमें लिखनी है और बाकी sentence स इसमें उतारना है कि my sister knows Hindi, my sister knows English, आपने इस language के पतले कोई और language लिख के उसको rewrite करना है, 3 में देख लीजे, I bought this watch from Mumbai, मैं ये घड़ी मुंबई से लाई हूँ, तो underline करिए मुंबई को, और आपने इस मुंबई को replace करके, दूसरे किसी भी city का नाम लिखना है, चाहे आप Delhi ल और ये बन जाएगा, I bought this watch from Calcutta, I bought this watch from Delhi, I bought this watch from Dehradun, आप इस तरीके से इसको rewrite करिएगा, 4 पर देख लीजे, he is working in Iran, वो इरान में काम करता है, तो आप इरान को underline करिए, और आपने इस इरान को replace करके, एराक हो सकता है, दुबई हो सकता है, लंडन हो सकता है, कोई सी भी country क नाम लिखना है, 5 पर देखिए, the Taj Mahal is a famous monument, Taj Mahal क्या है, एक proper noun है, उसको आप underline करिए, उस Taj Mahal को replace करके, आपने किसी other monument का नाम लिखना है, जैसे आपको मैं बताती हूँ कि आप Red Fort लिख सकते हैं, ठीक है, तो इसे तरीके से अगर आपको कुछ और पता है, तो आप वो भी लिख सकते हैं, एक sentence बन जाएगा, the Red Fort is a famous monument, 6 पर देख लिजे, my friend celebrates Christmas, मेरा friend जो है, वो Christmas celebrate करता है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, my friend celebrates Diwali, Holy, रक्षा बंधन, तो Christmas को underline कर दीजे आप, आगे बढ़िए, 7, he did not go to school on Tuesday, तो आपने इसमे Tuesday को replace करना है, और आप यहाँ पर Wednesday लिख सकते हैं, Thursday लिख सकते हैं, कुछ भी use कर सकते हैं, 8 पर, they go to Bangalore every summer, अब हमने इस Bangalore को change करना है, और हमने summer को भी change करना है, तो यह हमारा नया sentence बन जाएगा, they go to Goa every winter, ठीक है, तो इस तरीके से आपने इसको अपनी copy में करना है,